Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का Part-2 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डैड अनरन को कॉल कर कर उसे अपने घर बुलाते हैं और उस पर गुस्सा करने लग जाते हैं। पहले तो तुम घर से भाग गई और अब हिम्मत कैसे हो गई वापस आने की। अनरन बोलती है, भूल गई क्या, पहले आपने ही निकाला था और बुलाने वाले भी आप ही हो। डैड बोलते हैं, बड़ी हिम्मत आ गई है, अपने डैड से जबान लड़ा रही हो, चलो डांस कंपटीशन को छोड़ दो, तुम्हारी बहन तुम्हारी जगह उसमें पार्टिसिपेट कर लेगी। अनरन बोलती है, आप मेरे भी डैड हो, लेकिन हमेशा टोंग की साइड क्यों लेते हो। डैड बोलते हैं, ये एक कंपटीशन ही तो है, पार्टिसिपेट नहीं करोगी तो क्या हो जाएगा। टोंग भी ड्रामा करने लग जाती है। अनरन को तो बचपन से ही अच्छी एजुकेशन मिली है, इसलिए बहुत सारे इनाम भी जीत चुकी है, पर मैं एक बार ट्रॉफी जीत कर डैड को खुश करना चाहती थी। डैड बोलते हैं, जाकर अपनी टीचर को बोल दो तुम पार्टिसिपेट नहीं करोगी। अनरन बोलती है, कंपटीशन स्कूल वाले अरेंज कर रहे हैं, इस पर मेरा कोई कंट्रोल नहीं है। टोंग बोलती है, अगर छोड़ना नहीं चाहती हो तो ऐसे ही बोल दो, बहाने क्यों बना रही हो। अनरन बोलती है, जब तुम्हें पता है तो इतना ड्रामा क्यों कर रही हो। डैड गुस्से में उसे चाटा धर देते हैं। टोंग तो अच्छी बहन होने का दिखावा करने लग जाती है, डैड इसकी कोई गलती नहीं है। अनरन बोलती है, क्यों करती हो इतनी एक्टिंग, थकती नहीं हो क्या, कंपटीशन में पार्टिसिपेट तो मैं ही करूंगी। ये बोलकर चली जाती है। टोंग सोचती है, मैं तुम्हें रोक कर रहूंगी, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। नियन ऑफिस से घर आता है और अपनी वाइफ अनरन के बारे में पूछता है। मेड बताती है, जब से वो घर आई है बेडरूम में है। नियन उसके पास आता है, बताओ मेरी वाइफ को किसने बुली किया, मैं उसका सब कुछ फिक्स कर कर रख दूंगा। अनरन पूछती है, तुम मुझे कभी छोड़कर तो नहीं जाओगे ना किसी और के लिए। नियन बोलता है, तुम मेरी फर्स्ट चॉइस हो, मेरी फीलिंग तुम्हारे लिए कभी नहीं बदलने वाली। वैसे तुम अगर नहीं बताना चाहती हो तो कोई बात नहीं। अनरन के सोने के बाद नियन अपने असिस्टेंट को कॉल करता है और उसे पता चल जाता है उसके डैड ने उसे बुली किया है और डांस कंपटीशन छोड़ने को कह रहे थे ताकि टोंग उसमें पार्टिसिपेट कर सके। नेक्स्ट मॉर्निंग अनरन अपने पति को ताड़ रही होती है, नियन भी उसे पकड़ लेता है। अनरन बोलती है, तुम जगे हुए थे तो एक्टिंग क्यों कर रहे थे। नियन बोलता है, देखना चाहता था मेरी Little Wife सुबह उठकर सबसे पहले क्या करती है, वैसे तुम मुझे घूर क्यों रही थी। अनरन बोलती है, मैं तुम्हें नहीं तुम्हारी बियर्ड को देख रही थी। नियन बोलता है, ऐसा है क्या, चलो शेव कर दो। अनरन बोलती है, पक्का तुम श्योर हो ना। नियन तो मुंडी ऊपर कर कर खड़ा हो जाता है। अनरन डरते हुए शेविंग करने लग जाती है क्योंकि बेचारी फर्स्ट टाइम कर रही थी। निहन बोलता है, तुम तो स्मार्ट हो, पहली बार में बढ़िया कर दिया। तभी उसे कॉल आता है तो वो अटेंड करनी चली जाती है।
नियन उसे पीछे से आकर हग कर लेता है। क्यों ना आज हम कहीं बाहर चले। अनरन बोलती है, आज मुझे अपनी फ्रेंड के साथ शॉपिंग करने जाना है। दोनों दोस्त मॉल जा रही होती है, तभी चुड़ैल टोंग मिल जाती है। डैड ने मुझे पचास हजार रुपए दिए हैं खर्च करने के लिए ताकि मेरा मूड ठीक हो जाए। वैसे डैड कभी तुम्हें इतने पैसे नहीं देंगे। फ्रेंड को गुस्सा आता है और टी नीचे गिरा देती है। टोंग जानकर अनरन पर गिर जाती है। अनरन के पैर में ज्यादा चोट लग जाती है। तभी वहां पर नियन भी आ जाता है और अपनी वाइफ को उठाकर ले जाता है। टोंग भी वहां से जाने वाली थी, लेकिन फ्रेंड उसे रोक लेती है। इधर हॉस्पिटल में अनरन की मलहम पट्टी हो चुकी थी और काफी टेंशन में बैठी होती है। अब मैं डांसिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट कैसे करूंगी? नियन बोलता है तो मैं कंपटीशन को पोस्टपोन कर देता हूँ। अनरन बोलती है पागल हो गई हो क्या, सब बातें बनाएंगे, मैं तुम्हारी पावर का यूज कर रही हूँ। तभी शानली टोंग को खींच कर ले आती है, इसने तुम्हें जानकर धक्का दिया था। टोंग बोलती है तुमने ही तो टी गिराई थी, भूल गई क्या, मेरा पैर फिसल गया था और मैं इस पर गिर पड़ी। नियन दोनों को भगा देता है। अभी अनरन को रेस्ट की जरूरत है। उसके जाते ही असिस्टेंट आता है सीसीटीवी फुटेज दिखाने। ये सब टोंग ने जानकर किया है। अनरन बोलती है कोई बात नहीं, वैसे मुझे अब उठाकर कौन लेकर जाएगा, मैं तो चल नहीं सकती। नियन बोलता है मैं लेकर जाऊंगा, पर पहले किस देना होगा। अनरन बोलती है हर काम के लिए क्या किस देना जरूरी है। नियन बोलता है घर नहीं जाना चाहती हो तो मत दो किस। वो उसे उठाकर घर लेकर आ जाता है। अनरन उसे ऑफिस जाने को कहती है, नियन मना कर देता है। नियन बोलता है क्या जरूरत है जाने की, मैं नहीं जाऊंगा तो कौन सी मेरी सैलरी कट जाएगी, बॉस तो मैं ही हूँ कंपनी का। अनरन बोलती है फिर भी तुम्हें काम करना चाहिए, कहो तो मैं भी चलूं। नियन बोलता है ठीक है, और उसे अपनी बाहों में उठाकर ऑफिस ले आता है। सभी एम्प्लॉयज बातें करने लग जाते हैं, बॉस ये किस लड़की को लेकर आ गए। नियन बोलता है ये मेरी वाइफ है, फालतू बातें मत करो। एम्प्लॉयज बोलते हैं क्या बात है, बॉस से रहा नहीं जा रहा था अपनी वाइफ के बिना, तो इसे ऑफिस में भी उठाकर लेकर आ गए। नियन उसे अपने केबिन में लाता है। अनरन बोलती है क्या जरूरत थी बाहर सबको बताने की कि मैं तुम्हारी वाइफ हूँ। नियन बोलता है क्या मैंने कुछ गलत कर दिया है। अनरन बोलती है सब मुझे अजीब तरीके से देख रहे थे। नियन बोलता है तो जाकर सबको बोल दूं नहीं हो। अनरन बोलती है अब रहने भी दो। दोनों का प्यार मोहब्बत शुरू हो जाता है, लेकिन तभी असिस्टेंट स्नैक्स लेकर आ जाता है जो नियन ने ही अपनी लिटिल वाइफ का मन बहलाने के लिए मंगवाए थे। असिस्टेंट के जाते ही वो स्नैक्स पर झपट्टा मारने वाली थी, लेकिन टांग टूटी होने की वजह से उठा भी नहीं जा रहा था। नियन बोलता भूल गई क्या चोट लगी है, और उसे खुद चिप्स का पैकेट खोलकर दे देता है। तुम इसमें लगी रहो, मैं थोड़ी देर काम कर लेता हूँ। थोड़ी देर बाद नियन देखता है उसकी वाइफ तो मस्त थक कर सो गई है, तो उसे ब्लेजर से कवर कर देता है और बोलता है तुम सोते हुए कितनी ज्यादा क्यूट लगती हो।
तभी असिस्टेंट कुछ बताने आ रहा था तो नियन उसे चुप रहने का इशारा करता है ताकि उसकी लिटिल वाइफ की नींद खराब ना हो जाए। नियन बोलता है, ये सारे स्नैक्स उठाकर ले जाओ, अगर मेरी वाइफ उठी तो फिर से खाने लग जाएगी और खा खा कर मोटी हो जाएगी। असिस्टेंट बोलता है, बॉस बाहर वो मिंग आई है। नियन बोलता है, उसे भगा दो। असिस्टेंट बोलता है, वो बोल रही है ग्रैंडपा ने ऑर्डर दिया है उसे आने के लिए। ये बोलकर असिस्टेंट स्नैक्स उठाने लग जाता है और नियन मिंग से मिलने के लिए चला जाता है। मिंग बोलती है, ग्रैंडपा के कहने पर मैं ये खाना तुम्हारे लिए लाई हूँ। नियन बोलता है, मैं कोई भूखा मरा जा रहा था क्या, अपना खाना लेकर जाओ। इधर अनरन की भी नींद खुल गई थी और वो अपने पति देव को ढूंढते हुए वहाँ जाती है। देखो जरा कैसे मेरे हस्बैंड को सीड्यूस कर रही है। नियन असिस्टेंट को बुलाकर बोलता है, इसे बाहर का रास्ता दिखा दो। अभी अनरन अंदर आ जाती है। नियन बोलता है, तुम यहाँ क्या कर रही हो, तुम्हें तो चोट लगी है ना जान। अनरन मिंग को जलाने के लिए बोलती है, जान मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। नियन उसे उठाकर केबिन में लेकर आ जाता है। अनरन सीसीटीवी फुटेज देखती है, मिंग कैसे तोड़फोड़ कर रही है गुस्से में। नियन बोलता है, तुम जान कर आई थी ना? अनरन बोलती, हाँ, उसे दिखाना चाहती थी तुम सिर्फ मेरे हो, कोई तुम्हें मुझसे नहीं ले सकता। नियन बोलता है, तुम बहुत ही नोटी हो। अनरन बोलती है, कहीं तुम उसे सच में लाइक तो नहीं करने लगे हो ना? नियन बोलता है, पागल हो गई हो क्या? और उसे किस करने वाला था पर अनरन रोक देती है, लेकिन नियन कहाँ मानने वाला था, वो अपना किस ले ही लेता है। अनरन बहुत ज्यादा बोर हो रही थी तो वो उसे गेम्स खिलाने के लिए लेकर आ जाता है। यहाँ वो अपने हस्बैंड का एकदम ठीक निशाना देखकर उससे इम्प्रेस हो जाती है। इवन नियन उसे भी खेलना सिखाता है। Next day Nian conference meeting कर रहा होता है, तभी अनरन आकर उसकी बाहों में बैठ जाती है। मैंने टीचर से बात कर ली है, मैं भी डांस कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट कर सकती हूँ। नियन पूछता है, वो कैसे? अनरन बोलती है, कोरियोग्राफर ने मेरे स्टेप ऐसे कर दिए हैं कि मुझे एक लाख का इस्तेमाल ही नहीं करना पड़ेगा। नियन बोलता है, ठीक है लेकिन अब उठ जाओ माँ, सब तुम्हें देख रहे हैं। अनरन गुस्सा होकर अंदर भाग जाती है। नियन भी उसे मनाने के लिए अंदर आता है। अनरन बोलती है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, तुम्हारी मीटिंग चल रही थी। नियन बोलता है, तुमने मुझे मौका ही नहीं दिया, सीधा आकर बैठ गई। अनरन बोलती है, ऑफिस में सब मेरे बारे में क्या सोचेंगे। नियन बोलता है, किसकी हिम्मत जो सीईओ की वाइफ पर उंगली उठाए। नेक्स्ट डे अनरन डांसिंग कंपटीशन जीत जाती है। नियन भी अपनी वाइफ के लिए बहुत खुश था, तो उनका तो मुंह फूला हुआ था। अनरन अपना मेडल उसे दे देती है, तुम मेरी लाइफ के सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट पर्सन हो, इसलिए तुम्हें दे रही हूँ। नियन तो अपनी वाइफ से बहुत ज्यादा इम्प्रेस था। तभी अनरन की दोस्त शानली भी वहाँ आ जाती है। नियन को तो जेलसी हो रही थी, उसकी वाइफ हमेशा अपनी दोस्त के साथ ही रहती है। तीनों लंच पर जाते हैं। लंच के बाद नियन बोलता है, मुझे मीटिंग के लिए ऑफिस जाना होगा, क्या तुम्हें मैं घर छोड़ दूँ? अनरन बोलती है, मैं अपनी दोस्त के साथ चली जाऊंगी। नियन बोलता है, ठीक है, कुछ हो तो मुझे बता देना, और उसे किस कर कर चला जाता है।
अनरन को उसके डैड का कॉल आता है, तुमने शादी कर ली, मुझे बताया भी नहीं, घर जल्दी आओ। अनरन बोलती है, मुझे आपको बताने की क्या जरूरत है, अब मैं अडल्ट हूँ, अपनी डिसीजन खुद ले सकती हूँ। डैड बोलते हैं, अगर तुम घर नहीं आई तो मैं सीधा तुम्हारे पति के पास पहुँच जाऊंगा। कॉल कटने के बाद अनरन चली जाती है। फ्रेंड ये सारी बातें नियन को मैसेज कर कर बता देती है ताकि अपनी फ्रेंड को बचा सके। इधर टोंग का ड्रामा चालू था। मुझे पहले ही पता चल गया था डैड, इसने किसी गरीब से शादी कर ली है, पर मैंने आपको नहीं बताया। अनरन भी घर पर पहुंच जाती है। डैड पूछते हैं, तुम्हारा हस्बैंड कहाँ है? अनरन बोलती है, उसे यहाँ आने की क्या जरूरत थी। टोंग बोलती है, उसकी हिम्मत ही नहीं हुई होगी यहाँ पर आने की। अनरन बोलती है, अपना गंदा मुंह बंद कर लो, तुम्हें क्या जरूरत है मेरे मामलों में इंटरफेयर करने की। टोंग बोलती है, बहन एक तो मैं तुम्हारी साइड ले रही हूँ, तुम मुझे सुना रही हो। डैड बोलते हैं, उस पूरे लड़के को डिवोर्स दे दो, वो हमारी शन फैमिली के लायक नहीं है। अनरन बोलती है, हाँ जरूर, आपकी शन फैमिली तो बहुत अच्छी है ना जैसे। टोंग बोलती है, तुम अपनी ही फैमिली की इंसल्ट कैसे कर सकती हो। अनरन तो बोले जा रही होती है, डैड गुस्से में उसे चाटा लगा देते हैं। तभी नियन वहां आ जाता है। डैड बोलते हैं, मेरी बेटी को डिवोर्स दे दो। नियन बोलता है, नहीं दिया तो क्या कर लोगे। डैड बोलते हैं, ये शान फैमिली की बेटी है, तुम जैसा पुअर मैन मेरे घर का दामाद कभी नहीं बन सकता। नियन के कहने पर असिस्टेंट डैड को चाटा लगा देते हैं। डैड अनरन को बोलते हैं, ज्यादा इतरा रही हो ना, वापस मत आना, मैं तुम्हें एक भी पैनी नहीं देने वाला अपनी जायदाद में से। नियन बोलता है, मैं अपनी वाइफ का हक किसी को भी नहीं मारने दूंगा। डैड बोलते हैं, कैसे जस्टिस दिलाओगे? तभी असिस्टेंट बोलता है, नियन जिन फैमिली का प्रेसिडेंट है। ये सुनकर डैड के होश उड़ जाते हैं। टोंग बोलती है, तुम तो बोल रही थी तुम्हारा पति ऑर्डिनरी पर्सन है। अनरन बोलती है, वो मेरे लिए तो बस ऑर्डिनरी है। नियन डैड को बोलता है, आपने हमारी कंपनी से जो कर्जा लिया हुआ है ना, वो वापस कर देना, वो भी सूद समेत। डैड तो माफिया मांगने लग जाते हैं, मुझे गलत फहमी हो गई थी, प्लीज मुझे माफ कर दो। लेकिन नियन नहीं सुनता और अपनी वाइफ को लेकर चला जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे बाय बाय।